ओम सिरीगने सायनमा दोस्तू एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वारे हैं साथ अगस्त सौंबार के रासी फलके बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपोन जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकावधन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छे खबर मिलने के भी आज आपके लिए अने को योग बन रहे हैं उच्च पदा दिकारी और बुजोर्ग वर्ग की किरिपा दरश्टी आपके उपर रहेगी सबी काम सरलता से संपन होते हुए आज आपको प्रतित होंगे साथिसाथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्पपूर्ण कार्रे बहतरिन तरीके से पूर्ण करेंगे जिससे आपको काफी राहत महसूस होगी किसी नजिदी की रिष्टेदार का गर में आगमन और हास परियास में समय व्यातित होना घर के माहुल को काफी खुसनुमा बना कर रखेगा अपने परिवार में व्यवस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो वाके में काबिल तारीफ हैं इससे घर में अनुसासित माहुल रहेगा और बच्च वी अपनी पड़ाई की और एकागरचित रह पाएंगे आज रोजमरा की जिंदिगी से कुछ हटकर नया करने की सोचें इससे आपकी मानसिक और साररिक ठकान दूर होगी और एक नई उरजा का प्रभाब अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से संबंदित महत्पपूर्ण निर्ने लेने के लिए आज के दिन आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों आज का समय आपके लिए कुछ शकार अत्मक उपलब्यां लेकर आ सकता है अपने महत्पपूर्ण कारर को निवटाने में अपनी आज आप पूरी उर्जा लगएं आपके प्रियास अवस्से ही सफल होंगे धर्म कर्म के प्रती अस्ता रहेगी दिल की अपेक्षा दिमाख से आज आप निर्ने ले भावुकता में आकर आपके निर्ने गलत हो सकते हैं शेयर मार्केट और रिस्क सम्मंदित कारों में आप आपके लिए लाबदाएक परिस्तियां आज उत्पन हो सकती हैं, जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा, दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं, दोस्तो परिवारिक इस्तियां आज तनाव पूर्ण हो सकती हैं, परिवार में एक दूसर के साथ ताल मेल का आभाव हो सकता है अनावशक बातों को लेकर विवाद उत्पन होने की भी आज संभावना पाई जाती है किसी तरह के मन में भ्रहम उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती है साथ साथ बच्चों की किसी नकार अत्मक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भावना उत्पन हो सकती है परन्तु उनकी गलतियों को दोस्ताना पूर्ण तरीके से ठीक करनी की आप कोशिस करें इस से इस्तिती में जल्द ही सुधार आ जाएगा साथ साथ आप किसी पर विश्वास करने से पहले सभी पहलूओ पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाब भी सिर्फ समय की बरवादे ही कराएगा दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हाथ में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है अपनी वाणी और जिद्धी स्वभाव को नियंत रित रखे मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फेहमी आज उत्पन हो सकती है आपक के बारे में आज कुछ अपवा फैलाने की कोशिस कर सकते हैं जिसकी वज़े से बडोसियों दोस्तों के साथ संबंद खराब हो सकते हैं किसी भी परिस्तितियों को सांतिपूर्ण तरीके से समझाएं गुस्षा करना समस्याओं को और बढ़ाएगा इसलिए अपने कोई भी कारे करने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार करना अति आवश्षक हैं कोई बाहरी व्यक्ति जलन की भावना से आपके उपर बदनामी या आरोप की इस्तिति उत्पन कर सकता हैं साफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज के दिन आपका जीवन साथी आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिससे आपके रिष्टे में सकारतमक बदलाग आएंगी आपके प्रेम जीवन में चली विश्वास प्रदान करेगा आपसे संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प्रसनता पूर्ण घर में वाता वरन रहेगा प्रेम संबंदों में भी और अधिक गंभीर ताएगी वैवाईक संबंद ठीक रहे किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुख़द यादें ताज आँगी दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवस्चे ही लाब उठाना चाहिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरिय कैसा रहने वाला है दोस्तों कारेच्छित्र में आपकी निगरानी अती आवश्चक है क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाई से महत्पपून और आपके हाथ से निकल सकते हैं नोक्री पेसा व्यक्तियों को भी धहरे बनाकर रखना आवश्चक है क्योंकि उनके ओपर काम का अधिक बोज रहेगा कारेच्छित्र में कुछ नीतियों में परिवर्तन लाने की आपको आवश्चकता है सहयोगियों और कर्मचारियों की गतिविद्यों को नजर अंदाज ना करें आपके पीट पीछे आपको कोई नुक्सान पहुंचाने की कोशिस कर सकता है साजेदार आपके मान सम्मान पर बढ़ सकता है साथ साथ किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप ना करें तो आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तों साथ साथ कारेच्छित्र में चली आ रही किसी भी प्रिकार के दिक्कत को भी सांती पूर्ण तरीके से सुल्जानी की आपको आवश्कता है क्योंकि गुस्से और आवेस में आने से परिस्तितियां और बिगड सकती हैं अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक इस्तिती सामान ने बना कर रखें दोस्तों साथी साथ आज का दिन मार्केटिंग सम्मंदित कार रहें और बाहरी गतिवीडियों मे व्यतित होगा नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी अपना टारगेट पूरा होने से प्रमोशन मिल सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आज आपको एशिड़डी और गैस की समस्य उत्पन हो सकती है ऐसे में अपने खानपान में आपको शैयम बनाकर रखने की आवस्षक्ता है दोस्तों शाति साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुअस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए वि इसी जवर्तमंद को दान करें चांड दोस्तो ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त किश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशनें चल लएखी हैं समस्त परिशनें ओकांत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही प्रवाद आपको प्राप्त हो सुच्च दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भूलेना तवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद